और चेप्टर का नाम है हमारा ओपरेटिंग साइकल बहुत छोटा सा चेप्टर है सबसे पहले नाम देख लेते हैं सर ओपरेटिंग साइकल का मतलब क्या है और क्या करेंगे ओपरेटिंग का मतलब हमारा काम काम यानि वर्क और सर बिजनस के अंदर वर्क का ना एक साइकल होता है साइकल का मतलब आप कह सकते हो काइंड ओफ देट साइकल यानि रिंग टाइप का है और साइकल का मतलब हर चीज का एक प्रोसेस होता है कि ये काम होगा फिर इसके बाद ये काम होगा जैसे आप first पढ़ोगे first class के बाद आप फिर जाओगे second class में third में, fourth में, fifth में तो ये क्या है cycle है आप first class को pass करोगे आप कहाँ पहुंच जाओगे second class में third class में तो इसी तरीके से हमारा manufacturing जब हम कभी भी work करते हैं तो work करने में ने हमारा cycle होता है cycle क्या होता है सबसे पहले raw material होता है अब ध्यान से समझिएगा सबसे पहले क्या होता है raw material सबसे पहले क्या होता है आप ही की class चल रही है सबसे पहले क्या होता है raw material raw material को आप बनाने की तयारी कर देते हो raw material खरीदा कच्छा माल बनाने की तैयारी करोगे that is क्या आ जाएगा अब आ जाएगा हमारा WIP WIP का मतलब last class में हमने discuss किया था कि काम हमारा चलेगा तो raw material आप समान खरीद के लाए आपने काम start कर दिया तो वो कहां चला गया WIP WIP जैसे होगा वो क्या हो जाएगा हमारा यूँकि WIP में अगर कुछ activity कर दे तो वो किसमें convert हो जाता है finished goods finished goods से फिर जैसे ही होगा आप क्या कर दोगे sold कर दोगे क्या करोगे sold कर दोगे यानि ये आपका sold करने के बाद फिर पैसे आएंगे और फिर आप क्या खरीद होगे raw material फिर WIP होगा तो ये एक तरीके से क्या है हमारा cycle है अब जब आप समान को खरीदिते हो तो इसमें भी आपका time लगता है समान को जब WIP में देते हो तो इसके अंदर भी time लगता है आपने last वाले में मैंने इसलिए पहले करा दी आपको पता हो था कि WIP में दो महने लग रहे थे डेड़ महने लग रहे थे लेकिन कैसे पता चल रहा था वो अब इस chapter में सिखेंगे WIP से finished goods में बनने में भी time लगेगा FG से SOL में भी time लगने वाला है तो ये सारी चीज़े क्या है कि आपका कितना time तो net operating cycle का मतलब इस काम को करने में आपका total कितना time लगेगा पूरा time इसको हम जब circle चलाएंगे तो total कितना time लगेगा हमें ये बताना है इस chapter के अंदर ठीक है न साथ के साथ इस chapter में क्या बताना है कि साल में कितनी बार ये काम करेंगे number of operating cycle साल में कितनी बार ये काम करने वाले हैं एक तो ये भी बताना होगा और साथ के साथ बताना होगा वर्किंग क्यापिटल कितना रिक्वाइड होगा यानि तीन चीजे इसमें पूछी जा सकती है आप से सवाल में सर तीन चीजे क्या क्या पूछी जा सकती है ओपरेटिंग साइकल में operating cycle में सर तीन चीजों को देखे एक आप से पूछा जाएगा net operating cycle ये सर किस में निकलेगा आपका ये निकलेगा आपका days में सर net operating cycle कैसे निकलेगा format देखे आपका सबसे पहले जो time लगेगा किस में raw material में raw material में क्या time लगेगा आपको वो लिखेंगे plus आपका किस में time लगेगा WIP में वो लिख लेंगे plus आपका किस में time लगेगा finished goods में वो लिख लेंगे plus आपका किस में time जाएगा debtor में इसके बाद ये आ जाएगा हमारा gross time मैं normal general word use कर रहा हूँ बागी मैं proper लिख दूँगा gross time मान लेते हैं या फिर gross time का चकर ही अटा देते हैं यहाँ पर हम रख लेते हैं इसको हम average collection period भी बोलते हैं एक या होगा हमारा creditor से creditor में हमारा time consume नहीं होगा creditor हमें time देते हैं के इतने time के लिए creditor में हमारा time इन सभी को जब minus करेंगे तो आजएगा net operating cycle question raise होता है कि sir यह सभी कुछ क्या हमें given होगा सवाल में जो आप बता रहे हो यह time वगेरा क्या यह time questions में given होगा आपको यह सभी के सभी find करने पड़ेंगे आपको यह भी find करना है यह सभी के सभी क्या करने पड़ेंगे find यानि sir इसको find करने का कोई तरीका है क्या बिल्कुल इसके कुछ formula है कुछ basics है उसको देखेंगे फिर यह निकाल लेंगे तो पहला pattern है में number of operating cycle निकालना किसमें time में दूसरा point आएगा इसमें कितने number of operating cycle है number of operating cycle और sir number of operating cycle जो पूछा जाएगा आप से हमेशा पूछा जाएगा year में कि एक साल में आपके कितने number of operating cycle है year में इसका formula तो यही लिख देते हैं sir कैसे पता चलेगा एक साल में कितने number है तो आपका 360 days divided by net operating cycle इसको मैं NOC कह देता हूँ net operating cycle short form में थोड़ा सा NOC ठीक है ना अगर 360 में NOC लगाओगे तो आपको क्या निकल के आ जाएगा number of एक साल में कितने number होंगे अगला होगा हमारा working capital requirement working capital requirement next होगा working capital requirement sir इसके भी बहुत आसान है कितनी working capital requirement है तो इसमें हमें दो तीन चीजों को बातों का ध्यान रखना होता है जैसे जैसे सवाल में आएगा वैसे हम कर लेंगे हाला कि आरपी रस्तों की बुक के अंदर दो ही चीजे पूछी गई है सवाल के अंदर एक ये और ये की ये लेकिन एक्जाम के अंदर ये वाला भी पार्ट पूछा गया है तो इसलिए मैं ये वाला पार्ट भी कवर करूँगा जिसके बस बुक है उसके अंदर ये दोनों पार्ट के तो कुछिंस मिल जाएगा जो हम करने वाले हैं सबसे पहले हम इसको कवर करेंगे इसको कवर करने के क्या है ये दोनों तो आपस में connected है वन मिनिट का काम है अगर ये आ गया तो ये भी आ जाएगा इसको कवर करने के लिए हमें इनके फॉर्मूले को जानना होगा कि किस तरीके से क्या अपलाए करेंगे तो सबसे पहले हमें निकालना होगा raw material में कितना टाइम लगेगा तो sir raw material में निकालने के लिए आपको उपर लिखना होगा average raw material divide करना पड़ेगा किस से sir divide करना पड़ेगा आपको या तो material से या material consume या फिर आपका total purchase इन सभी का इस्तमाल कर सकते हैं और multiply by आपका 360 question कहता है तो ठीक नहीं तो फिर 365 तो एक ये time निकल जाएगा आपका किसका material जो हम purchase करते हैं उसके अंदर हमारा कितना यानि stock में कितना time रहता है raw material के कैसे निकलेगा average raw material सर अब question आता है average कैसे निकालोगे last में बता देंगे वैसे आपको पता होना चाहिए किसी भी चीज का average कैसे निकालते हैं opening plus closing divisible by 2 opening plus closing divisible by 2 ठीक है इसके बाद अगला क्या था सर जैसे raw material होगा किस में जाना पड़ेगा बताओ raw material हुआ अगला step कहां चले जाएंगे हम WIP में तो इसा WIP कैसे निकालेंगे work in progress work in progress में क्या लगेगा average WIP divided by cost of production into में 360 या 365 as पर जो question कहता है अब हमें समझ रहा है average average एक बार किसी का भी समझ जाएंगे सबका हमें पता चल जाएगा cost of production कैसे निकाला जाएगा आपने अभी semester 4 खतम किया तो semester 4 में याद होगा cost of production कैसे निकाला जाता था किसमें cost sheet वाले part में कैसे निकालते थे cost sheet वाले part में opening stock जासमें production unit निकालते थे तो मैं यहीं लिख देता हूँ cost of production जो चीज़े यहां लिखना है साथ के साथ लिख देते है cost of production is equal to opening अगर ना given हो always given होगा opening stock plus direct expense और यहां पे मैं opening stock को plus ना करके यहां लिख देता हूँ closing stock या फिर ऐसा करते है आपका ना एक बहुत starting से चल रहा है formula को इधर उधर कर लिजेगा हम निकाल लेते है cost of good sold ठीक है इसका formula क्या होता है opening stock यह सब को याद रहता है plus में purchase plus में आपका direct expense याद है और minus क्या कर देते हैं यानि आपको cost of good sold यह सारी बाते दे दे और opening stock दे दे closing stock सब कुस दे दे और सरिफ आपका यह वाला part missing कर देगा वो इसी को cost of production कहेंगे सरिफ जो भी balancing figure निकलेगा जिसे आप purchase कहते हो वही क्या निकल के आएगा आपका cost of production यानि आपको cost of good sold भी दे देता है आपको opening stock भी दे देता है आपको closing stock भी दे देता है तो आपका जो निकलेगा वो क्या निकलेगा cost of production और इस cost of production कर कहां इस्तमाल कर लेंगे यहाँ पर कर लेंगे ठीक है न cost of production बस ध्यान देना यह जो opening stock और closing stock होगा नहीं यह raw material का होगा किसका होगा यह raw material का लिख देता हूँ यह होगा हमारा raw material का यह होगा raw material क्योंकि हमारे पास तीन तरीके के stock होते हैं आपका raw material WIP और finished goods तीन तरीके के होते हैं तो तीनों तरीके के यहां पे होगे हैं तो यहां पे किसका लेना है आपका opening का और इसमें WIP का भी हो जाएगा plus WIP और यहां पे भी plus WIP हाला कि इतना complicated question नहीं आता question बिल्कुल simple आता है लेकिन मैं बता के चल रहा हूँ तो यानि opening stock कौन-कौन सा लेना है सर इसमें raw material वाला भी ले लेना है और WIP cost sheet याद करो जिन बच्चों ने cost sheet पढ़ा है तो cost sheet के अंदर हमारा क्या होता है opening stock closing stock भी आ जाता है इसके बाद अगला step क्या जाएगा हमारा FG की तरफ next step क्या चला जाएगा हमारा FG में अगले page पे लिख लेते हैं finished goods finished goods कैसे निकालेंगे निकालेंगे average finished goods divided by अब यहाँ पर आ जाएगा cost of goods sold sir cost of goods sold कैसे निकलता है sir cost of goods sold का देखो formula cost of goods sold यह निकलता है opening stock plus purchase purchase की जगह पे लिखेंगे plus production sir production कहां से आएगा जो पीछे से निकला था न यही production minus closing stock sir पीछे भी opening closing stock था हाँ परक है यह कौन सा होगा हमारा finished goods वाला आपको cost it थोड़ा सा दिमाग में रखना है तो आपको सारी बाते एकदम clear रहेगा कि sir यह कौन सा लिया करते थे हम finished goods वाला है यहां तक clear है ठीक है sir चलिए आगे finished goods के बाद आगे क्या बनेगा हमारा debtor debtor में कितना time लगेगा formula कहता है average debtor divided by debtor बनता है credit sales से credit sales से into में 365 credit sales बताने की जुरत नहीं अगर total sales पता हो और cash sales पता हो तो total sales में से अगर हम cash sales को घटा देते हैं तो क्या बचता है credit sir यह बिल्कुल basic सी चीज़ है बहुत starting में पढ़ चुके हैं तो इसमें ज्यादा detail में नहीं जानते इसके बाद क्या होगा creditor creditor में कितना time लगा तो average creditor divided by अब यह बनता कैसे है purchase से और कौन सा purchase credit purchase into 365 कर दिया कई बार आप यहाँ पिना circumstances ऐसा बनता है कि मान लिया जाए आप ध्यान दिजेगा मैंने इसके नीचे बहुत सारे point लिखे लेकिन इसके नीचे लेके कई बार आपको यह सब कुछ ना given हो cost of goods sold given हो तो हम यहाँ पे न cost of goods sold cogs बोलते है ठीक है न यहाँ cost of goods sold भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर हमें cost of production नहीं मिल रहा same यहाँ पे कई बार आपको अगर मान लो cost of goods sold ना given हो तो आप cost of production का भी इस्तमाल कर सकते हो alternative point में ठीक है यहाँ पे credit sales ना given हो तो total sales भी इस्तमाल कर सकते हैं मैं बताता जा रहा हूँ आप ध्यान से लिख लिजेगा full form जब आप दुबार नोटिंग करेंगे ने वीडियो देखके तो लिख लिजेगा credit purchase ना पता हो तो यहाँ पे total purchase भी लिया जा सकता है option में alternative में क्योंकि कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमने सारा का सारा खरीदारी कैसे किया है credit purchase पर ही किया है सारा का सारा ठीक है तो यह क्या है सर हमारा finished goods अब आगे आगे अभी हमने क्या देखा था सबसे पहले क्या देखा था सर एक circle चलेगा raw material यानि raw material में कितना समय लगेगा मान लो इसके अंदर समय कितना लगता यह आगे देख लेते है कैसे time निकालेगे हम मान लेते हैं एक circle लगे ठीक है ना सबसे पहले raw material sir raw material में कितना time लगेगा मान लेते हैं 10 दिन लग गए फिर क्या आएगा हमारा WIP sir WIP में यहां से यहां तक कितने time लग गए 15 दिन लग गए फिर क्या आएगा FG sir FG में कितने लगे sir 5 दिन लग गए इसके बाद क्या आएगा debtor यानि sales debtor में कितना time लगा इसके बाद आता है creditor और creditor negative होता है क्योंकि यह सारे ना हमें पैसे देखो यह सारे वो time period है जिसमें हमें इंतजाम करने पैसे के और यह वो time period है जिसमें creditor हमें benefit देगा मान लो आपको total 20 दिन के लिए पैसा चाहिए और उसमें से 5 दिन का आपको उधारी कहीं से मिल रहा है तो net में आपको 15 दिन का ही पैसा चाहिए ना तो आपको 15 दिन बताना पड़ेगा number of operating cycle हाला कि मैं creditor हटा देता हूँ मैं दुबारा लिख देता हूँ और इसका formula भी यहीं पे मैं plot कर दूँँआ ठीक है अच्छे से लिख देते हैं ताकि आपको clear है चलिए सबसे पहले हमारा होगा raw material raw material sir इसका formula क्या है जहां जहां मौका मिलेगा मैं बताता जाओगा क्या लिखा था average raw material divided by purchase या फिर raw material consume ठीक है into में क्या करते हैं 365 और 60 maybe situation इसके बाद किसमें जाएंगे हम WIP sir क्या formula बताया है WIP का average WIP divided by cost of production क्योंकि आप याद करो WIP तक तो हमारा production ही होता है इसके बाद कहां जाएंगे sir हम आगे चलता जाएगा समय चलता जाएगा और आजाएंगे हम finished goods finished goods क्या होगा average finished goods divided by finished goods कहां से निकलता था cost of goods sold CO GS into में तो रहेगा ही 365 चलते जाएंगे चलते जाएंगे तो क्या बनेगा sir हमारा debtor sir debtor का formula क्या था average debtor divided by क्या किस से बनता है debtor sir credit sales into में 365 whatever आपको जो भी लगे वो आप use कर सकते हो ठीक है ना तो ये था हमारा total और creditor का भी आपको पता है कि creditor का क्या होगा ये सारे formula को मैं highlight कर देता हूँ ताकि आपको याद हो जाए यानि आप इसमें देखोगे ना तो उपर तो सब का average ही है इसमें भी उपर average इसमें भी जैसा नाम उसका average अगर raw material है तो raw material का average डबलू आईपी है तो डबलू आईपी का average finished goods है तो finished goods का average debtor है तो debtor का average divide by आपका बदल जाएगा हर किसी में एक creditor का मैं यहाँ लिख देता हूँ क्या हैगा average और creditor बनता कैसे है credit purchase into में 365 तो इसको याद रखना भी बहुत मुश्किल नहीं है simple सा है और मान लो इसमें लगए 10 दिन इसमें लगए 5 दिन इसमें लगए 10 दिन इसमें लगए मान लो 5 दिन और इसने हमें दे दिया 15 दिन ठीक है तो total हमारे पास से time जो लगा ना operating में करने में तो 10, 5, 15, 10, 25 और 5 तीस दिन तो हमारे चले गए जिसमें से 15 दिन हमें benefit मिल गया तो net operating cycle क्या हो गया सर 15 days का net operating cycle आएगा आप format देखिए raw material में कितना time लगा निकाल लोगे यह time amount नहीं लिखना यह time है इसके बाद WIP में कितना time लगा है यह भी निकाल लोगे FG में time सब को जोड दोगे और creator को क्या करोगे minus कर देंगे ठीक है न तो इस तरीके से हमें एक सवाल देख लेते हैं पहले और इसके न कुछ technical और भी नाम है सवाल के बीच बीच में करते जाएंगे पहले यहां तक आपको formula clear होना चाहिए और उसी formula के according हम चलेंगे देखे आपको सारी चीज़े given है और कहता है current working capital cycle निकालना है और इसको working capital cycle का नाम दिया है उन्होंने question visual है average finished goods 360 है या 365 हाँ कुछ बच्चों का doubt आ रहे है तो देखो 360 और 365 as per questions given अगर question नहीं कहता तो always आप 365 लेके ही करेंगे ठीक है मैं भी करूँगा जैसे सवाल के अंदर कहीं भी question में कुछ नहीं बोला तो generally मैं जो है ना वो 365 लेके करूँगा लेकिन अभी देखना कुछ सवाल ऐसे आएंगे जहां पर वो बोल देगा कि साल में आपको 360 दिन ही मानना है तो हम 360 दिन के हिसाब से उसको करेंगे ठीक है ना चलिए चलिए सर सीओ जीएस का फॉर्मूला 2 कैसे हो सकता है सीओ जीएस का फॉर्मूला 2 कैसे हो सकता है disgust x..? आफ गूट्च्श्न प्रोडक्शन प्रोडक्शन इतने हैं इसका नाम देते हैं इन चलो कॉस्ट आफ प्रोडक्शन ऐग यही बोल देते हैं क्योंकि मैं कुछ समझ बस्चे गलत ले जाए प्रोडक्शन इन सभी में भी आपको पता चल गया, क्यासे करेंगे क्रेडिटर,ρώ एवरेज दे दिया, यह दे ओ और क्या आसान काम चाहिए, अवरेज, सब कुछ दे दिया आ आपको क्या करना है सिर्फ फॉर्मूले में रखना है और काम हमारा हो जाएक तो सबसे पहले हम वार्मेट बना लेते हैं आपको जोertas में करर आना तो यह पता होना चाहिए कैसे करना चाहिए अज़र के अंदर पेपर में तो उरसे बश voucher में बता देटा हूं यह रहा हमारा amount पूछा गया current operating cycle तो उपर यही लिखोगे ठीक है अब एक एक करके हम formula को भी inside में लिखते जाएंगे और solve करते जाएंगे formula में थोड़ा short में लिख सकता हूँ तो सबसे पहले raw material है ना raw material का formula यहीं लिख देते है average raw material आपको exam में ऐसा ही करना है divided by आपको raw material consume नहीं तो अब purchase तो यहाँ पर raw material consume तो कहीं मिली नहीं रहा तो हम क्या इस्तमाल कर लेंगे यहाँ पर purchase इस्तमाल कर लेंगे अब कुछ नहीं बोल रहा तो 365 यह formula हो गया इस formula को solve करके दिखा देंगे तो average raw material देखो तो आपको कितने दे रखें असी और purchase दे रखें कितने 600 इंटो में 350 टोटली का काम last में कर लेंगे ठीक है और यह मैंने amount गलत लगा दिया यह किसमें आएगा टाइम यानि डेज में ठीक है न चलो अब इसके बाद क्या आएगा हमारा डबलू आईपी डबलू आईपी में क्या करें हम सर एवरेज डबलू आईपी डिवाइड़ वाइड़ वाइड़ कॉस्ट रप्रडक्शन शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं मैं यहां 65 एवरेज डबलू आईपी सवाल में गीवन है बिल्कुल गीवन 85 डिवाइड़ वाइड़ वाइड़ क्या हमें कॉस्ट अप्रडक्शन गीवन है बिल्कुल गीवन है इन्टू में 365 बाद में टूटलिंग इसके बाद किस पे आ जाएंगे हम एफजी में एफजी का क्या गीवन है एवरेज एफजी डिवाइड़ वाइड़ कॉस्ट अफ गुड़ सोल सी ओ जी एस इन्टू में 365 अब यहां सवाल में मजे की बात देखो एवरेज एफजी तो दे रखा 180 लेकिन कॉस्ट अफ गुड़ सोल नहीं मिल रहा तो मैंने क्या बता है जब कॉस्ट अफ गुड़ सोल ना मिले तो क्या यूज कर लेंगे कॉस्ट अफ पॉड़क्शन ठीक है कॉस्ट अफ पॉड़क्शन तो कॉस्ट अफ पॉड़क्शन कितना है हमारा 2100 इस्तमाल कर लेंगे alternative basis पे चलिए इसके बाद क्या जाएगा debtor debtor में कितना पैसा फसेगा average debtor divided by purchase नहीं यहाँ पे क्याएगा sales into 365 तो अगर हम average debtor की बात करें तो यहाँ पे सवाल में दे रखा है कितने 350 divided by average debtor दे रखा है average debtor आपको average debtor तो ले लिया sales sales सबसे उपर ही दे रखा है आपको 3000 into 365 अब हम यहाँ से less कर देंगे क्या सर यह से na gross operating cycle भी बोल देते हैं gross जैसे कि हमारा current assets इसे gross operating अभी हम net में ही कर लेते हैं creditor इसे creditor में क्या आएगा हमारा average creditor divided by purchase ही आएगा यहाँ पे भी और into 365 तो सर average creditor तो हमें दे रखा है 90 divided by purchase पता है हमें कितने हैं एककिस्सो इंटू 300 पर चेस चेस्सो एककिस्सो है खेस्सो है खेस्सो ठीक है अब फटा फट से इसका answer निकाल लेते हैं 80 divided by 600 इंटू 365 अब यह पॉइंट में आ रहा है तो मैं पॉइंट में 48.6 आ रहा है तो मैं इसको 49 कर दूं फरक नहीं पड़ता है कुछ पॉइंट में फरक आ जाएगा answer में दिक्कत वाली बात नहीं है यह पॉइंट साथ तो इसको 15 कर देते हैं अब यह पॉइंट सम्थिंग तो इसको 31 ही कर देते हैं यह पॉइंट यह 54 यानि 55 कर देते हैं इसको ठीक है अब इसको total कर लेते हैं तो यह क्या जाएगा net operating cycle net operating cycle कैसे निकाले 49 प्लास 15 प्लास 31 प्लास 42 माइनस 55 सर यह सवाल ना 82 यह सवाल कई बार 15 नंबर का पूछा गया है इस टाइप का question आप देखेंगे लास्ट टाइम भी जो आया था ना regular के correspondence के SL वाले में operating cycle आया था उसमें ठीक है अब इसमें एक question पूछ लिया number of operating cycle बताईए number of operating cycle very simple 365 divided by net operating cycle 365 तो formula का हिस्सा है और कितने थे 82 तो यानि एक साल में आपके कितने चक्कर लगेंगे एक साल में लगेगा 365 divided by 82 यानि 4.45 round आपके इतने बार आपको इतने टाइम पे पैसे चाहिए तो number of के आगे हमारा operating cycle किसी को कोई दिक्कत कोई परिशानी देख लिजे है किसी को दिक्कत किलियर है क्रेडिटर माइनस इसलिए करते हैं अब ये वाला ना हमें पैसे की जुरत है हमें raw material में अपने 49 दिन लगाने है भई डबलू आइपी में 15 दिन लगेंगे 31 दिन हमारे fix गूरे 42 दिन में debtor तो यहां से यहां तक जो time आएगा ना in time के duration में क्या रहेगा कि यहां से यहां तक के time के अंदर हमारे पैसे फसे रहेंगे market में क्योंकि raw material खरीद होगे उसमें भी पैसा जाएगा माइनस कर देते हैं हम creditor के time को चीक है यह जो लिखा है यह year में answer आए कि एक साल में इतने number of operating cycle होगा number of operating cycle year में आएगा यह number of operating cycle days में है और यह आता है number of operating cycle एक साल में मतलब यह 4 साल मत बोल देना कि कितने बार circle लगेगा यह भी मान के चलो 4.45 मन्त में हर बार मुझे इतने पैसे की जौरत पड़ेगी आपको 82 days में पैसे की हर बार जौरत पड़ेगी तो पहला 82 days खतम होगा फिर अगले 82 days के लिए फिर उसके अगले 82 days के लिए तो साल में कितनी बार आपको पैसे जौरत पड़ेगी तो 4.45 बार time है यह, actual में यह इतने time है Sir amount में 0, 0, 0 0, 0 questions में है अच्छा यह 0 नहीं लिया तो फरक क्या पड़ता है 3, 0 उपर भी 3, 0 नीचे भी वो cancel out होके यही answer आना है अगर आप बोलते है Sir 0, 0 नहीं लिया तो 0 लेंगे तो 3, 0 उपर भी लगाने होंगे 3, 0 नीचे भी वो cancel out होके यही desert आजएगा ठीक है हाँ लिख सकते हैं पर हमें तो days में निकालना है वो तो बोली नहीं ला हमने 0 से 0 काट दिया मानके चलो बिल्कुल first class है आपकी तो यह भी आज की first class ही है इस chapter की हाँ जी हाँ अब average निकालने का कुछ बच्चों को formula क्योंकि यहां तो दे रखा है तो average कैसे निकालोगे opening stock plus closing stock divided by अब किसका opening किसका closing वो आपको देखना होगा finished goods में finished goods, WIP में WIP, purchase में purchase, creditor में creditor, debtor में debtor clear है यहां तक working capital cycle कहां है यही तो net operating cycle यह है और इसी को working capital cycle भी बोलते है इसी को working capital cycle भी बोला जाता है ठीक है यहां है कर वहां है कर दो दो एफ चाहर कर दो यहां है झाल झाल